नमस्कार दोस्तों, bagvani Guru चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज का वीडियो Update video है और इसलिए अपडेट बना रहा हूँ कि जब मैंने ये वाले बोनसाई पौधे बनाए थे और उस समय मैं जो है इसको फार्म हाउस से लाया था खुदवा के, और बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि ये पौधे मर जाएंगे क्योंकि हमने पूरा एक्सपोज कर दिया था, पूरा खोल दिया था और पूरी रूट जो है अलग अलग कर दी थी, मिट्टी हटा दी थी, बहुत सारी पेड़ की कटिंग करी थी। तो इसलिए कमेंट बनते भी हैं, आप लोगों के प्रश्न है, जिज्ञासा है, तो उसी जिज्ञासा की पूर्ति के लिए मैं जो है आपको ये उत्तर के रूप में जो है ये बना के दिखा रहा हूँ कि मैंने तीन बोनसाई पौधे तैयार किए थे और आप लोगों को ने बहुत सारे कमेंट भी किए थे कि Update video बनाना, तो मैं आज इसी का Update video बना रहा हूँ। तो ये सबसे पहले तो हम जो है इस पौधे की बात करेंगे। ये देखिए, ये पौधा हमने पूरा एक्सपोज किया था, आपने देखा होगा, ये कटिंग किया था, ये ऊपर से कटिंग किया था, तो ये सारे पत्ते आने लग गए। ये देखिए, यहाँ भी आ गया, ये आ गया, ये आ गया, और इसके बाद में नीचे से फुटा आ रहा है। अब जब ये अच्छा सेट हो जाएगा उसके बाद में हम इसकी वायरिंग करेंगे, कौन सा टहनी रखना है, कौन सी नहीं रखना है। और एक ये वाला आपने देखा था कि ये जो है हमने यहाँ पर ये फंगिसाइड पाउडर लगाया था और ज़्यादा टाइम नहीं है, इसको बहुत कम समय हुआ है और सारी रूट जो है ये डेवलप हो गई, सारी रूट नीचे डेवलप हो गई और ये जो है पत्ते सारे आ गए हैं। ये देखिए, एक एक पत्ता आ गया है और पूरा भर के आया है। अभी हम इसको बाद में इसका शेप बनाएंगे और देखेंगे कि किस तरह से इसमें वायर लगाएंगे, कैसा इसको बोनसाई शेप बनाएंगे, वो उसका भी एक वीडियो बनाऊंगा आपके लिए। ये देखिए आप यहाँ पर, यहाँ पर आप देखेंगे तो आधा लड्डू जो है इसका, आधा रूट बॉल हमने बाहर किया था और आधा अंदर किया था, क्योंकि हम जब इसका एक वीडियो बनाएंगे जिसमें हम बोनसाई का इसको लुक देंगे, उस समय ये रूट्स हमको ऊपर रखना है, एक्सपोज करेंगे, दिखाएंगे। इसलिए इस जो है इस पौधे को हमने इस तरह से डेवलप किया और रिजल्ट भी अच्छा है। आप देख रहे हैं, आप भी जो इस तरह से काम कर सकते हैं और ज़्यादा डरना नहीं जब हम लोग पौधों की कटिंग करते हैं। यदि विधिवत व्यवस्थित काम होता है तो कोई तकलीफ़ नहीं है, आराम से कर सकते हैं। और इसके साथ में यदि बारिश का मौसम है तो आप बेधड़क बोनसाई बनाइए, आप रूट कटिंग करेंगे, ऊपर से कटिंग करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया पौधा चल जाएगा। ये हो गया शीशम का पौधा। शीशम में भी बहुत आसानी से रूट नहीं आती है, लेकिन आप देख रहे हैं कि पूरा ये जो है हमने बताया भी एक टहनी रखी भी थी और ये बहुत सारे गुच्छे में निकल रही है। और इसको हम अच्छा एक लुक बनाएंगे और कोशिश करेंगे कि आप तक जो है इसको दिखाएंगे और एक शीशम का जो है बोनसाई बना के दिखा देंगे। शीशम में भी छोटी छोटी पत्तियां आती है, इसलिए बोनसाई अच्छा बनेगा। और जो है जो पीपल का पौधा तो वैसे ही बोनसाई के लिए बहुत परफेक्ट है, क्योंकि जो है ये फाइकस की वेराइटियों में आते हैं। जैसे आपका फाइकस की वैरायटियाँ होती है इसी तरह से होती है। और जो इसके साथ में हम लोग बड़ का बनाते हैं वो भी बढ़िया सक्सेस होता है। इनकी वो बड़ की एरियल रूट्स बहुत अच्छी बनती है, जो कि हमने बहुत सारे वीडियो में आपके साथ में शेयर किया है। तो ये वाला जो वीडियो आपके लिए ही बनाया था कि Update video है और आपने पसंद भी किया होगा और इस तरह से आप करेंगे भी पौधे बनाने के लिए। अभी इस समय क्या हो रहा है दोस्तों, कि बारिश का समय जा रहा है और ठंड का समय आने वाला है। यदि अभी भी नहीं किया है तो आप जो है अपने बोनसाई की रिपोर्ट कर लीजिए। अपने बोनसाई जो बनाना है उसकी रूट कटिंग करना हो, रूट बॉल निकालना हो, मिट्टी निकालना हो या कट करके उसको शेप देना है तो आप भी कर लीजिए, क्योंकि ठंड का समय आ रहा है और इस ठंड के समय में पौधे जो है डॉर्मेंट हो जाते हैं, डॉर्मेंसी पीरियड में चले जाते हैं, मतलब कि सुस्त हो जाते हैं। पौधों में नई रूट डेवलप नहीं होती, नए पत्ते नहीं आते और उल्टे जो है पत्ते थोड़े मुरझाने लग जाते हैं ठंड या पाले के कारण। इसलिए दोस्तों अभी हमारे पास 20-25 दिन बहुत बढ़िया है, ठंडी शुरुआत भी नहीं हुई है, तो आप इसलिए जो है आप अपने पौधों की थोड़ी केयर कीजिए और अपने बोनसाई पौधों की जो है देख रेख के साथ साथ में अभी बढ़िया सा उसको रिपोर्ट कर लीजिए। यदि आप लेट हो गए तो वैसे तो जून जब स्टार्ट होता है, बारिश शुरू होती है, उसी समय रिपोर्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि साल भर दो साल में जो है बोनसाई पौधे को मिट्टी कम होने के कारण उसको भोजन की ज़रूरत पड़ती है और उस भोजन की रिक्वायरमेंट के लिए रिपोर्ट करना ज़रूरी है, थोड़ी रूट कम करना ज़रूरी है, ताकि पौधा हमारा साल भर बहुत बढ़िया चल सके, ताकि आने वाले समय में जब हम रिपोर्ट करें तो उसको जो सारी नीड्स पूरी हो जाए। तो दोस्तों ये छोटी-छोटी बहुत सारी बातें हैं जो कि कभी ख़त्म नहीं होती, क्योंकि पौधों की दुनिया ही ऐसी होती है और ऐसी दुनिया में आप, आप जुड़े हैं कि इसका एक आनंद अलग होता है, एक संसार अलग है। जो लोग इसमें काम कर रहे हैं या जो लोग शौकिया तौर पे भी कर रहे हैं, जो प्रोफेशनल भी कर रहे हैं, वो जानते हैं कि पौधों की दुनिया एक अलग दुनिया है, इसके बाद कोई दुनिया नहीं है। इसलिए आप, आप हमारे चैनल से जुड़े हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। यदि अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक कीजिए और इसको ज़रूर शेयर कीजिए ताकि आप जैसे दोस्तों तक हम पहुंच सकें। दोस्तों ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए। bagvani Guru पे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे यूनिक वीडियो आप तक पहुंचाते रहें। तब तक के लिए नमस्ते।